I am Dr Manju Bala Yadav, Associate Professor in Chemistry, Government College Kota. आज हम entropy change for an ideal gas के बारे में पढ़ेंगे। हमें पता है कोई रिवर्सिबल प्रोसेस अगर है जिसमें कि प्रेशर वॉल्यूम वर्क हो रहा है तो उसमें जो ideal gas अगर हम ले रहे हैं तो Entropy Change जो है वो प्रोसेस में D S is equal to Q reversible by T होगा। एंट्रोपी जो है स्टेट फंक्शन है जो कि सिर्फ इनिशियल और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती है, पाथ पर नहीं करती, और वो डिपेंड करेगी तीन वेरिएबल प्रेशर वॉल्यूम टेम्परेचर में से दो वेरिएबल पर। एक टेम्परेचर होगा और दूसरा या तो प्रेशर होगा या वॉल्यूम होगा। अब अगर हम टेम्परेचर और वॉल्यूम वेरिएबल्स लेकर चल रहे हैं तो उस केस में entropy change for an ideal gas क्या होगा वो हमें कैलकुलेट करना है। तो हम, हमें पता है कि फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स कहता है D E is equal to Q reversible minus P D V, और जो change of internal energy with temperature at constant volume होता है उसको हम सी वी बोलते हैं, आ, आपका heat capacity at constant volume. तो यहाँ पर जो डी ई आ जाएगा वो सी वी डी टी हो जाएगा। ठीक है, अब अगर हम फर्स्ट इक्वेशन जिसमें कि हमको D E is equal to D Q reversible minus P D V है और दूसरा जिसमें D E is equal to C V D T है, अगर इन दोनों को हम, आ, जो है लिखें तो हमारे पास क्या हो जाएगा, क्यू रिवर्सिबल का मान क्या हो जाएगा, क्यू रिवर्सिबल का मान जो है वो फर्स्ट और सेकेंड से C V D T plus P D V के बराबर हो जाएगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि हमने डी ई की वैल्यू क्या रख दी, सी वी डी टी रख दी। अब हमें पता है प्रेशर जो है आर टी बाई we होता है for one mole of an ideal gas. तो यहाँ पे क्यू रिवर्सिबल जो है वो C V D T plus R T D V by V हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि प्रेशर कितना है, it is R T by V, तो R T D V by V हो जाएगा। अब हमें पता है क्यू रिवर्सिबल जो है वो टी डी एस के बराबर होता है एट कांस्टेंट आपका जो है आ, मतलब टेम्परेचर के ऊपर टी डी एस। तो यहाँ पर हम इस इक्वेशन के अंदर, थर्ड इक्वेशन के अंदर क्यू रिवर्सिबल की जगह T D S is equal to C V D T plus R T D V by V हो जाएगा। अब जो आ, आपका डिफरेंशियल है डी एस, उसका मान क्या हो जाएगा, C V D T by T. हमको डी एस निकालना है तो ये जो टी है ये इनके नीचे आ जाएगा, D T by D T, R T, क्योंकि टी से डिवाइड कर रहे हैं तो टी टी कट जाएगा, तो आर आपका डी वी बाय we, ये टर्म हमारी आ गई। अब अगर हम इस डिफरेंशियल की वैल्यू निकालने के लिए हम इंटीग्रेट करें लिमिट्स वन और टू स्टेट में, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, D S is equal to S one S two, और यहाँ पे C V D T by T, T one T two, और यहाँ पे R D V by V, V one V two. ठीक है, तो हम फर्स्ट एंड सेकेंड स्टेट्स में जो है इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं वैल्यू को निकालने के लिए। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, it will be S two minus S one that is del S is equal to C V L N of T two minus T one, क्योंकि इसका अगर हम निकालेंगे तो एल एन टी हो जाएगा और जब वैल्यू पुट करेंगे तो L N T two minus L N T one हो जाएगा, जिसको L N T two by T one लिख सकते हैं। और ऐसे ही R log of L N of V two by V one हो जाएगा। अगर हम एन मोल्स ले रहे हैं तो हमारी वैल्यू डेल एस की क्या हो जाएगी, N C V L N T two by T one plus N R L N V two by V one. तो ये हमारी जो है वैल्यू हो गई Entropy Change की ideal gas में जब हम टेम्परेचर और वॉल्यूम वेरिएबल्स ले रहे हैं। अब अगर हम कौन से वेरिएबल्स ले रहे हैं, एक टेम्परेचर है और दूसरा प्रेशर है। तो यहाँ पर हमें पता है ideal gas के लिए P one V one upon T one is equal to P two V two by T two. अब इसमें से अगर हम V two by V one की वैल्यू निकाल लें तो हमारे पास क्या हो जाएगी, P one T two upon P two T one, ठीक है ना। हमने V two by V one निकाल लिया तो P one T two upon P two T one. अब इस वैल्यू को जो V two by V one value है इसको हम जो हमारी इक्वेशन नंबर, अ, जो है, अ, सिक्स आई है, ये हमारी इक्वेशन नंबर सिक्स है, तो ये V two by V one की वैल्यू जो है हम, अ, इक्वेशन नंबर, अ, अगर फाइव में जो हमारी, अ, वैल्यू आई थी उसमें हम रखेंगे, इसको इक्वेशन नंबर फाइव में रखेंगे तो हमारे पास आ जाएगा del S is equal to C V L N of T two by T one plus R L N of हमारे पास क्या था V two by V one, fifth equation में V two by V one था, तो V two by V one की जगह हम P one T two upon P two T one लिख देंगे, ठीक है। अब जो है इसको अगर हम आगे देखें तो यहाँ पे क्या हो गया आपका, इसको C V L N T two by T one plus R L N T two by T one plus R L N P one by P two, ठीक है। अब हमारे पास दो टर्म टी टू की है और एक पी वन पी टू की है, तो ये दोनों प्लस हो जाएंगे, C V plus R L N of common है T two by T one और यहाँ पे जो है आपका minus R L N P two by P one, क्योंकि plus R L N of P one by P two है, तो अगर हम इसको P two by P one करते हैं तो हम माइनस कर देंगे। और अगर हम, आ, ये जो है, आ, ये हमने C P plus C V जो है, अब नेक्स्ट स्टेप पे हम इसको क्या लिख सकते हैं, C P, C V plus R की जगह, क्योंकि C P minus C V क्या होता है, आर होता है, तो हमारा जो है सी वी प्लस are क्या हो जाएगा, C P L N of T two by T one minus R L N of P two by P one. N moles के लिए लेंगे तो N C P L N of T two by T one minus N R L N of P two by P one. तो ये हमारी Entropy Change की वैल्यू आ जाएगी जब हमारे वेरिएबल्स क्या हैं, टेम्परेचर और प्रेशर, ठीक है। तो वहाँ पर हमारी वैल्यू थी N, C V L N of T two by T one plus N R L N of V two by V one और यहाँ पर हमारी जो है एन सी पी जो है L N T two by T one minus N R L N P two by P one हो जाएगा। अब अगर हम देखें entropy change in different process for ideal gas, अगर हमारे ideal gas के जो डिफरेंट प्रोसेस हैं, आइसोथर्मल प्रोसेस है, आइसोबारिक प्रोसेस है, आइसोकोरिक प्रोसेस है, तो उनके लिए Entropy Change का मान क्या होगा? तो सबसे पहले हमारा है आइसोथर्मल केस, जब हमारा temperature T one is equal to T two है या टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो इक्वेशन नंबर जो हमारी सेवन थी उसको हम क्या कैसे लिख सकते हैं, del S at constant temperature, ठीक है, और क्योंकि temperature T one T two बराबर है तो ये टर्म ख़त्म हो जाती है, तो हमारे पास क्या बच जाती है, minus N R L N of P two by P one या N R L N of आपका V two by V one, ठीक है ना, क्योंकि pressure inversely proportional to volume है तो P one by P two क्या होगा आपका, V two by V one, है ना। तो यहाँ पर जो है ये, ये अगर हम माइनस में ही लिखेंगे तो we two by आपका V one by V two आता, तो हमने माइनस को प्लस में कर दिया तो V two by V one आ जाएगा। तो हमारे पास वैल्यू क्या हो गई, two point three zero three N R log V two by V one is equal to two point three zero three N R log of P one by P two. Okay, तो ये हमारे पास अगर हमको Entropy Change जो है आइसोथर्मल प्रोसेस में देखना है हमको, तो हमारी वैल्यू जो है सिंपली या तो इस फॉर्मूले से अगर वॉल्यूम टर्म है तो V two by V one log, और अगर प्रेशर टर्म है तो P one by P two से हम निकाल सकते हैं। और इसमें Entropy Change जो है इसलिए अगर एक्सपेंशन हो रहा है, एक्सपेंशन हो रहा है मतलब we to ज़्यादा है we one से, तो उसमें Entropy Change जो है वो पॉजिटिव होगा, या हमारे पास P one greater than P two है तो पॉजिटिव होगा। और अगर हमारा कंप्रेशन का केस है यानी कि हमारा we to कम है, है ना, या हमारा जो है पी वन कम है, तो उस केस में जो है आ, वो नेगेटिव हो जाएगा। तो इस तरह से हम आइसोथर्मल प्रोसेस में देख सकते हैं। अब है second number isobaric process. Isobaric process मतलब P one is equal to P two. तो अगर हम आ, अपना जो है ओरिजिनल फार्मूला देखें सेवन वाला, तो उसमें क्या था आपका N C P L N T two by T one minus N R L N P two by P one. तो अब इसमें आइसोबारिक प्रोसेस है तो पी वन पी टू बराबर हो गए, तो हमारा जो है डेल एस पी, अब प्रेशर कांस्टेंट है तो हम इसको क्या लिखेंगे, डेल एस पी। जब टेम्परेचर कांस्टेंट था तो डेल एस टी, और इसका वैल्यू हो जाएगा N C P L N of T two by T one या two point three zero three N C P log of T two by T one. Entropy of ideal gas increases with increase in temperature at constant pressure process. अगर हमारा प्रेशर कांस्टेंट प्रोसेस है तो वहाँ पे जो एंट्रोपी होगी वो किससे इंक्रीज करेगी, इंक्रीज इन टेम्परेचर से, ठीक है। तो इस प्रकार से हम आइसोबारिक प्रोसेस के लिए बोल सकते हैं।
अब है हमारा आइसोकोरिक प्रोसेस। आइसोकोरिक प्रोसेस मतलब वॉल्यूम हमारा कांस्टेंट है, तो V one is equal to V two. तो यहाँ पर जो है हमारी इक्वेशन नंबर सेवन क्या बन जाएगी, del S V is equal to N C V L N of T two by T one या two point three zero three N C V log of T two by T one. अब अगर हमको मिक्सचर ऑफ ideal gases है तो उसके लिए अगर हमको Entropy Change कैलकुलेट करना है तो हम कहते हैं for one mole of an ideal gas D S का मान क्या हो जाता है, C V D T by T plus R D V by V. ठीक है, ये इक्वेशन हमने जो है शुरू में आपको जो आ, हमने पढ़ी थी जब हमने आ, दो वेरिएबल्स टेम्परेचर और वॉल्यूम लेकर हम चले थे, तो हमारे पास इक्वेशन आ गई थी ये D S is equal to C V D T by T plus R upon D, मतलब R into D V by V. तो इस इक्वेशन को ही हम जो है लेकर चल रहे हैं। इससे हम जो है entropy of mixture of ideal gases निकालेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे one mole of ideal gas के लिए D S is equal to C V D T by T plus R D V by V. अब अगर हम इसको इंटीग्रेट करें एक अबव इक्वेशन को, जिसमें कि सी वी जो है हमारा कांस्टेंट है, तो क्या वैल्यू हो जाएगी C V L N T plus R L N V plus S zero. जब भी हम इंटीग्रेट करते हैं तो हमारे पास इंटीग्रेशन कांस्टेंट आता है और एस जीरो जो है इंटीग्रेशन कांस्टेंट है, तो ये हो जाएगा। अब हमें पता है कि C P minus C V is equal to R और P V is equal to R T, उससे V is equal to R T by P. तो अब इस ये इलेवन इक्वेशन में अगर हम सी वी की जगह क्या रख दें, C P minus R L N T plus R L N, हमारा वी की जगह क्या रख दें, R T by P plus S zero, तो ये हमारी वैल्यू आ जाती है। अब एस जो है इसको अगर हम खोलें तो C P L N T minus R L N T plus R L N R plus R L N T minus R L N P plus S zero. इसको हमने खोल दिया बच्चों, यहाँ पे ये आपका आर टी बाई पी है, एल एन है तो एल एन आर अलग कर लिया, ठीक है, आर तो कॉमन है सब में, एल एन टी कर लिया और ये माइन नीचे है तो माइनस एल एन पी हो गया। ठीक है, अब आपके ये दोनों कट जाएँगे तो C P L N T minus आपका R L N P plus R L N R plus S zero value आ जाएगी। ठीक है, तो हमारे पास जो है C P L N T minus R L N P plus S zero dash. अभी जो एस जीरो डैश है ये हमारा R L N R plus S zero की जगह हमने एस जीरो डैश रख दिया।
ठीक है, अब अगर हमारा जो है आइडियल गैसेस रिस्पेक्टिव जो आइडियल गैसेस है, मिक्सचर ऑफ आइडियल गैसेस है, उनके लिए अगर partial pressure P one, P two, P three है और उनके number of moles N one, N two, N three है, तो जो एंट्रोपी मिक्सचर की हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, अलग अलग जो हमारी गैसेस हैं उनके लिए N one C P L N T minus R L N P one plus S zero dash, ऐसे ही आपका जो है एन टू के लिए यहाँ पे भी एन वन जो है बाहर कर लीजिए इसको, प्लस एन थ्री, तीनों के लिए हम ऐसे अगर मिक्सचर थ्री गैसेस हैं और ये समीशन एन हो जाएगा और C P L N T minus R L N P plus S zero dash. अगर एन वन है आपका तो पी प्रेशर वहाँ पी वन हो जाएगा। ठीक है, मतलब हम उसका समीशन ले लेंगे डिफरेंट जो मिक्सचर ऑफ गैसेस है। अब हमको पता है कि पार्शियल प्रेशर जो है वो mole fraction into total pressure के बराबर होता है। ठीक है, तो हमारा जो एस हो जाएगा वो summation N C P L N T minus R L N pressure की जगह, पार्शियल प्रेशर की जगह हमने क्या रख दिया, X P mole fraction into total pressure plus S zero dash. अब इसको खोलेंगे तो C P L N T minus R L N P minus R L N X plus S zero dash. और ये जो है हमारी मिक्सचर ऑफ जो entropy of mixture of ideal gases जो है वो किसके ऊपर डिपेंड कर रही है, इसलिए नंबर ऑफ मोल जो डिफरेंट गैसेस के हैं और जो हमारा आ, साथ में हमारा जो सीपी की वैल्यू है C P L N T की minus R L N P की minus R L N mole fraction की और प्लस हमारा जो है इंटीग्रेशन कांस्टेंट, इससे हम entropy of mixture of ideal gases निकाल सकते हैं। Thank you.